नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. अभी हाल ही में Patna में के बाकरगंज में बड़ी लूट की घटना को अंजाम दिया गया था और इस बीच आज घर में घुसकर अपराधियों ने बड़ी लूट की घटना को अंजाम दिया है। दरअसल आपको बता दें कि राजधानी Patna में लूट और डकैती की घटना रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। बाकरगंज के बाद कदमकुआं थाना क्षेत्र के दाऊजी मिष्ठान भंडार के मालिक के घर में अपराधियों ने डकैती की घटना को अंजाम दिया है। बताया जा रहा है कि इस दौरान बदमाशों ने चाकू और पिस्टल की नोक पर करीब आठ लाख रुपए लूट लिए। वहीं भाग रहे एक अपराधी किसी तरह के से लोगों ने पकड़ लिया। इसके बाद अपराधियों को पुलिस के हवाले कर दिया गया। लूट और डकैती की घटना के बाद देवकुटीर अपार्टमेंट में हुई है। यहाँ पाँच की संख्या में अपराधियों ने पिस्टल और चाकू की नोक पर डकैती की घटना को अंजाम दिया। पाँच में एक अपराधी को किसी तरीके से अपार्टमेंट के लोगों ने धर दबोच लिया। वहीं घटना के बाद अपार्टमेंट में हड़कंप का माहौल बन गया। मिली जानकारी के अनुसार घर के मालिक और मालिक के बेटे और उनकी पत्नी उस समय घर पर ही मौजूद थे। ये घटना जो है वो देर शाम की है। पाँच की संख्या में डकैत आते हैं और डकैती की घटना को अंजाम देखे देते हैं। ये जो विजुअल्स आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं उसी घर की है जहां पर इस डकैती की घटना को अंजाम दिया गया। करीब साढ़े सात लाख रुपए जो है वो लूट लिए गए हैं। जब अपराधी जो है वो लुटेरे जो हैं वो फरार हो रहे थे तो किसी तरीके से स्थानीय लोगों ने एक लुटेरे को पकड़ लिया, उसकी खूब धुनाई की और बाद में पुलिस के हवाले कर दिया है। अब पुलिस जो है वो थाने में अपराधी को रखकर ये पूछताछ कर रही है आखिर बाकी साथी कहाँ के रहने वाले थे और उसकी गिरफ्तारी के लिए, बाकी साथियों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस जो है वो छापेमारी भी कर रही है। लेकिन कुल मिला कहें जिस तरीके से हाल की घटना में बाकरगंज में लूटकांड हुआ, उसके बाद आज फिर घर में घुसकर बड़ी लूट को अंजाम दिया गया है। एक तरफ एक तरह से कह सकते हैं कि आरआरबी छात्रों का जो गुस्सा है पूरे Patna के साथ साथ पूरे bihar भर में देखने को मिल रहा है। और इस बीच कदम कुआं इलाके जो कि पौष इलाका माना जाता है Patna में, इस घटना को अंजाम देना, आ, शाम का वक्त और घर में घुस जाना, हथियार और चाकू के बल पर परिवार वालों से करीब साढ़े सात लाख रुपए की लूट करना, ये बड़ा सवाल है। फिलहाल पुलिस अन्य अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी भी कर रही है और जो अपराधी को पुलिस ने पकड़ा है उसे पूछताछ भी जारी है। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.